आज की वीडियो बहुत ही स्पेसल होने वाले है क्योंकि आज की वीडियो मैं आपको देने वाला हूँ मैं पहला यूट्यूबर हूँ वीडियो बनाने वाला इंडिया पे अभी इसके उपर मेरे को नहीं पदा कि और किसी ने बनाया है कि नहीं सायद से फर्स्ट हूँ आपको दिखा देता हूँ वह M1887 की स्कीन के आपकी कौन सी मिलने वाली एक बहुत मस्त स्कीन है गाइस तो अभी मैं आपको ट्रेनिंग में सा से पहले जाके दिखा देता हूँ स्कीन ठीक है तो यह अपना ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाए और यह जो अभी आप लोग स्क्रीन पर मनी हिस्ट बंडल देख रहे हो यह भी आपको इसकी भी वीडियो आ जाएगी कल तक में ठीक है चैनल पर अगर आप लोग नहीं होगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना क्यूंकि हम लोग ऐसे ही वीडियो लाते रहते हैं और गाइस अपडेट के बाद जितने भी पुराने गिलिचेश थे हो सके वह वर्क ना करें क्यूंकि 887 का न्यों स्कीन मगर मैंने लिया कि M10 का स्कीन में मतलब बदल जाएगा मगर चलेगा यह M10 जैसा है इसमें आपको एबिलिटी नहीं मिलेगी ठीक है बहुत सारे लोग पूछते हैं क्या एबिलिटी रती एबिलिटी नहीं आप लोग बस स्कीन का मजा ले सकते हो कि है मगर हाथ में तो आपका M10 रहेगा और अपने फ्रेंड्स को यह भी कहके चौका सकते हो कि इसी स्कीन में आप छेचे गोली फायर कर सकते है एक दो तीन चार पांट छे ठीक है गाईस सब चौका सकते हो अपने फ्रेंड्स को तो देख लो गाईस यह है आपका M1887 का अप एक्सचेंज हो है ठीक है तो यह चीज अभी बहुत अच्छी है कि आपके जो यह वाली स्कीन है यह बहुत सारी गन से मतलब एक्सचेंज हो गी है ठीक है आपके पास तो यह वाली गन स्कीन होगी पका ठीक है अभी मैं दिखाता हूं तो यह वाली गन स्कीन तो आपके पा वाली से हुई है कि नहीं मेरे को नहीं पता मैंने अभी तक वीप नहीं हां कि देखो सबसे कैसे यूज़ कर सकते हो तो बिना किसी देरी के चलो करते है वीडियो स्टार्ट तो इस डिस्क्रिप्शन में आपको जाज़ा चीवर सॉफ्ट्वेर और M187 इसकीन बाइशुप दोनों की लिंक मिल जाएगी आपको दोनों को डाउनलोड कर लेना है अब उसके बाद आपको क्या करना है डाउनलोड कर लेना है डाउनलोड करने को क्या करना है अपना ZR का option देखने को मिल जाएगा तो आपको एक्स्रेक्ट हेयर के option पे क्लिक कर देना है क्लिक करते ही यह पासवर्ड मांगे है ठीक है तो इस पासवर्ड आप लोग स्क्रीन पे अभी देख सकते हो मैं दिखा रहा हूँ पासवर्ड तो गईज यह है पासवर्ड आपका t-e-c-hy-space-s-h-ub ठीक है टी बड़ा है एस बड़ा है बीच में ty और s के बीच में space है ध्यान से देख लो गईज फिर आप ok पे क्लिक कर दो ok पे क्लिक करते हैं आपको एक नया फोल्डर देखने को मिल जागा com.dts.freefire इस पे जोर से का arrow बना हुआ है folder की उपर तो आपको भी वैसा ही मिलेगा आपको भी उस पे क्लिक करना है फिर आपको android देखने को मिलेगा आपको अपना android में चले जाना है फिर data नाम का folder आपको देखने को मिलेगा data में चले जाना है और यहीं पर आपको paste कर देना है अगर यह replace को पूछ अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल को सब्सक्राइब कर देना मैं मिलता हूं आप से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई